नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर गौरव आपका आज के इस वीडियो में बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम चर्चा करने जा रहे हैं सवाल जवाब सीरीज के एक अनदर एपिसोड के बारे में। दोस्तों पिछले एपिसोड में हमने एपिसोड नंबर 19 के सवालों को लिया था और उनके सवालों को मैंने यहाँ पर आपको बताया था, उनके जवाब मैंने आपको दिए थे। यहाँ पर हम एपिसोड नंबर 19 के जो सवाल रह गए थे उन्हें लेंगे और उसके जवाब मैं आपको यहाँ पर सटीकता के साथ देने की कोशिश करूंगा। दोस्तों आप सभी का स्वागत है। आप जो भी ज्योतिषीय प्रश्न मुझसे करना चाहते हैं इस वीडियो के माध्यम से, सवाल जवाब की सीरीज के माध्यम से मुझसे कर सकते हैं। मैं आपको उसका जवाब जरूर से दूंगा। केवल आपसे रिक्वेस्ट इतनी है कि आप जो भी प्रश्न मुझसे करें वो सार्वजनिक हो, वो पर्सनल आपका ना हो, पर्सनल आपकी बर्थ डिटेल्स ना हो, ऐसा कोई क्वेश्चन ना हो जो कि सिर्फ और सिर्फ ऐसा हो कि आप ही को इंगित हो रहा हो। इस वीडियो को देखने वाले प्रत्येक दर्शक को यदि कोई ऐसा प्रश्न है जो पसंद आता है, यदि प्रत्येक दर्शक उस प्रश्न का उत्तर या उस सवाल का जवाब सुनना चाहे तो ऐसे प्रश्न का स्वागत है। चलिए आज का पहला प्रश्न जो है वो ले लेते हैं। प्रदीप जी मुझसे सवाल करते हैं कि सर क्या फर्स्ट हाउस में चंद्रमा के होने पर kemdrum dosh बन सकता है? इस दोष को कैसे ड्यूरिंग कर सकते हैं? मतलब इनका ड्यूरिंग इन्होंने लिखा है, इनका मतलब ये होगा कि शांत कर सकते हैं। थोड़ा सा स्पेलिंग मिस्टेक कहीं मुझे लग रही है। प्रदीप जी ऐसा नहीं है कि पहले भाव में चंद्रमा आ जाएगा तो केंद्रुम योग बनेगा, लेकिन हाँ यदि आपको पता है कि केंद्रुम योग कैसे बनता है, चंद्रमा के न एक घर आगे कोई ग्रह हो ना एक घर पीछे कोई ग्रह हो, तो ऐसे में केंद्रुम योग का निर्माण सामान्यतः होता है। लेकिन मैंने एक वीडियो जो केंद्रुम योग के नाम से ही था उसमें आपको यह बताया था कि केंद्रुम योग केंद्र में, केंद्र मतलब पहला भाव, चौथा भाव और साथ ही साथ सातवां भाव, दसवां भाव इसमें नहीं बनता, कैंसिलेशन हो जाता है। लेकिन फिर भी यदि चंद्र मारक ग्रह है तो मारक ग्रह के द्वारा केंद्रुम योग का निर्माण हो सकता है। तो हाँ, यदि फर्स्ट हाउस में चंद्रमा बैठे हैं तो केंद्रुम योग हो सकता है यदि चंद्र मारक ग्रह है। अब आपने यहाँ पर ये ड्यूरिंग कुछ शायद स्पेलिंग मिस्टेक है, आपने ये लिखा कि इसको शांत कैसे करें, तो आप मेरा केंद्रुम योग के नाम से जो वीडियो था उसे देखें, उसमें मैंने आपको पूरा डिस्क्राइब किया है केंद्रुम योग होता क्या है और उसे शांत कैसे किया जाता है। अनिर्बन जी, अनिर्बन मंडल जी मुझसे सवाल करते हैं कि कुंडली में अच्छे ग्रह अच्छे भाव में हैं मगर डिग्री 0 और 29 है, तो क्या ये ग्रह बुरा फल दे सकते हैं? अनिर्बन जी ऐसा नहीं है, यदि कोई ग्रह अच्छे हैं, अच्छे भाव में बैठे हैं तो वो अच्छा ही फल देते हैं। हाँ, डिग्री वाइज यदि कमज़ोर है तो वो अच्छा फल नहीं देंगे। कहने का मतलब 0 डिग्री है तो उनके पास कोई बल नहीं है तो वो अच्छा फल नहीं देंगे। अब क्या होता है, फैक्ट ये है कि जब आपको किसी अच्छे ग्रह की महादशा चल रही है, वो अच्छे भाव में बैठा है और 0 डिग्री है, तो आपको फल अच्छे नहीं मिलते, बुरे फल मिलते हैं।
तो ऐसा क्यों होता है कि बुरे फल मिलते हैं? उसकी वजह यह है कि भाई अच्छे फल तो आपको मिल नहीं रहे हैं। अब जो अंतर्दशाएं वगैरह आती हैं वो आपको ऐसा फल देती है जो आपके लिए सेटिस्फैक्ट्री नहीं होता, जिसमें आप प्रोग्रेस नहीं करते। भाई बुरा क्या है? बुरा वो है कि अच्छा ना होना। भाई अच्छा आपके साथ यदि नहीं होता तो आपको लगता है असंतुष्टि, आपको असंतुष्टि लगती है तो आपको ये लगता है कि बुरा हो रहा है मेरे साथ, देखो मेरा साथी कितना आगे बढ़ रहा है और मैं बढ़ ही नहीं पा रहा हूँ। तो इस तरह की स्थितियां निर्मित हो जाती है और उन स्थितियों की वजह से, मतलब उन स्थितियों के जो कारण है वो ये 0 डिग्री और 29 डिग्री का होना है या फिर अस्त होना भी यहाँ पर बनता है। तो ग्रह बुरा नहीं होता, आपको यहाँ पर अंतर्दशाओं को देखना होता है, कुंडली के कुछ योगों को देखना होता है। इवन ये जो अच्छे ग्रह हैं इनको पावर देनी होती है रत्नों के द्वारा या कुछ और भी चीजें होती है जिसके द्वारा इन्हें पावर देनी होती है। अनिर्बन जी के बाद दिया जी मुझसे सवाल करती हैं कि नमस्ते सर। नमस्ते दिया जी। What decides our job and career, राशि और लग्न? Can timing of job be predicted from राशि और लग्न? दिया जी मुझसे एक पूछ रही हैं कि आपका जॉब या आपका जो कैरियर या फिर आपका जो बिजनेस होगा वो आप लग्न से डिसाइड करते हैं या चंद्र राशि या चंद्र कुंडली से डिसाइड करते हैं, और जॉब का टाइमिंग क्या होगा ये कैसे डिसाइड किया जाता है, लग्न से या फिर चंद्र? तो देखिए चंद्र कुंडली से ये चीज़ डिसाइड नहीं की जाती, ये लग्न कुंडली और दशमांश कुंडली से डिसाइड की जाती है। साथ ही साथ दशा, अंतर्दशा, प्रत्यंतरदशा, सूक्ष्म दशा, इसी के साथ साथ गोचर, इन सबको कैलकुलेट करना पड़ता है, तब जाकर के आपको ये चीज़ मिलती है। हाँ, चंद्र कुंडली को सिर्फ ये देखा जा सकता है कि जब आपको जॉब मिलेगी तो उसमें आप खुश रहेंगे या नहीं रहेंगे, क्योंकि ये भी बहुत महत्वपूर्ण है। यदि आप खुश नहीं रहते तो उतने स्टेबल नहीं रह पाएंगे। तो चंद्र कुंडली केवल आपकी खुशी के लिए देखी जा सकती है जॉब में, लेकिन लग्न और दशमांश और दशाएं, अंतर्दशाएं, गोचर वगैरह ये आपकी जॉब की टाइमिंग और आपके कैरियर को दिखाते हैं। रवि शर्मा जी मुझसे सवाल करते हैं कि बुध को स्ट्रांग करना है तो क्या करें। रवि जी, बुध को स्ट्रांग करने के लिए आपको सबसे पहले नंबर पर बुध का रत्न पन्ना जो होता है वो पहनना चाहिए, पहली बात। दूसरी बात कि जो भी हरी चीज़ें हैं, हरी चीज़ें क्यों? क्योंकि बुध जो है वो हरे कलर को, ग्रीन कलर को रिप्रेजेंट करते हैं, तो हरी चीज़ों को ज़्यादा इंटेक करें, हरे फल सब्जियां ज़्यादा खाएं, हरे कपड़े ज़्यादा पहने, हरी चीज़ का डोनेशन ना करें। मैं ये कहूँगा आपसे, यदि बुध को मजबूत करना है तो ये आपके लिए ज़्यादा अच्छा होता है। रत्न पहनना भी बहुत अच्छा एक यहाँ पर ज़रिया होता है किसी भी ग्रह को पावर देने का, किसी भी ग्रह को बल देने का। अब ये ज़रूर देखिएगा कि आपके बुध को बल देने की ज़रूरत है भी या नहीं।
अमित दीक्षित जी मुझसे सवाल करते हैं कि नमस्कार डॉक्टर गौरव। नमस्कार अमित जी, मेरा एक सवाल है जो कि सार्वजनिक है, आशा करता हूं आपसे जवाब पाने की, क्योंकि आपकी जानकारी मुझे बहुत सटीक लगती है। बहुत बहुत धन्यवाद अमित जी आपका। सवाल है कि यदि कोई ग्रह मारक हो और उच्च का हो तो कैसे परिणाम देगा, और यदि कोई ग्रह योगकारक हो लेकिन नीच का हो तो वो कैसे परिणाम देगा, और इस कंडीशन में कौन सा रत्न लाभकारी होता है। अमित जी, आ, सवाल जवाब सीरीज जो स्टार्ट हुआ उसके जस्ट पहले एक एपिसोड मैंने बनाया जिसमें मैंने यही चीज़ कही थी कि उच्च का ग्रह भी खराब फल क्यों दे जाता है। उसमें मैंने यही समझाया कि यदि मारक ग्रह कुंडली के लिए एनिमी प्लैनेट उच्च राशि स्थित है तो उसने अपने खराब ही फल देना है, अच्छे फल नहीं देना है। यहाँ पर रत्न, चूंकि आपने रत्न की बात की तो यहाँ पर उस मारक ग्रह का चाहे वो उच्च राशि है, रत्न नहीं धारण किया जाना चाहिए, बिल्कुल भी नहीं। फिर आपने कहा योग कारक ग्रह यदि नीच राशि स्थित है तो, तो यदि नीच राशि स्थित है तो सामान्यतः वो तो अपने खराबी फल देता है, उसका भी रत्न आपको धारण नहीं करना चाहिए। लेकिन एक स्थिति होती है जिसे कहते हैं नीच भंग राजयोग की स्थिति। यदि वो स्थिति बन रही है उस योग कारक ग्रह की तो जरूर से वो योग कारक ग्रह अपने बहुत अच्छे, इवन योग कारक ग्रह जिस तरह से उच्च का होकर के अपने फल देता है उस तरह के फल वो देना स्टार्ट कर देंगे। तो नीच भंग राजयोग की स्थिति है तो यहाँ पर उस ग्रह का रत्न जरूर से पहना जा सकता है। <clears throat> Amit जी के बाद मिथिलेश जी मुझसे सवाल करते हैं कि क्या शनि यदि कुंडली में योगकारक ग्रह हो तो क्या शनि की महादशा में नीलम रत्न धारण करना सदा अच्छा होगा, या अगर वो किसी खास भाव में बैठकर योग कारक है तो? देखिए मिथिलेश जी, ऐसा है कि ऑब्वियसली शनि यदि योग कारक ग्रह है और कहीं अच्छे भाव में बैठे हुए हैं, योग कारक होकर के बैठे हुए हैं, तो उनका रत्न आप धारण कर सकते हैं। ये देख लीजिएगा कि ज़रूरत है या नहीं, फिजूल में उंगलियों को भरने से भी कोई मतलब नहीं। आपके लिए यदि कोई ग्रह योग कारक है, वो अच्छे फल देने वाले हैं, तो आप उनके सबके रत्न पहन लें, ये कोई मतलब नहीं होता इसका। आपको ये भी देखना चाहिए कि रत्न पहनने की ज़रूरत है भी या फिर नहीं। आ, अच्छा, आपने ये भी कहा कि भाई उस भाव पर जहां पर शनि बैठे हुए हैं उसके साथ कोई मारक ग्रह, कोई खराब ग्रह भी आकर के बैठ जाते हैं, कोई खराब ग्रह भी युति कर लेते हैं, तो फिर इस स्थिति में शनि का रत्न पहने या नहीं पहने? तो बिल्कुल पहनिए। शनिदेव तो योग कारक है और शनिदेव का रत्न पहन करके यदि आपको अच्छे फल मिलते हैं, क्योंकि योग कारक है, अच्छी जगह बैठे हैं तो अच्छे ही फल मिलेंगे, तो बिल्कुल उनका रत्न पहना जा सकता है। मैं तो ये कहूँगा महादशा आने का भी इंतजार क्यों करते हैं आप, सामान्यतः भी यदि रत्न पहनने की जरूरत है तो रत्न पहन सकते हैं बिना महादशा के भी, भले ही वो किसी भी ग्रह के साथ बैठे हों, किसी भी ग्रह से युति कर रहे हों, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता।
मिथिलेश जी के बाद रवि जी मुझसे सवाल करते हैं कि सर अगर कुंडली में पंचमेश ट्वेल्थ हाउस में है और फिफ्थ हाउस में मतलब पांचवें भाव में नवमेश हो, नाइन्थ हाउस लॉर्ड हो, तो क्या fifth house lord fifth house के रिजल्ट गलत देगा क्योंकि वो अब मारक ग्रह है? प्लीज बताएं। रवि जी, पांचवें भाव का स्वामी यदि बारहवें भाव में जाकर के बैठ गया है तो इसका ये मतलब कतई नहीं कि ये अपने खराब ही रिजल्ट देगा। यदि शनिदेव, यदि मकर राशि फिफ्थ हाउस में बनती है तो ये भी हो सकता है कि विपरीत राजयोग की स्थिति निर्मित हो जाए। तो ज़रूरी नहीं है कि फिफ्थ हाउस का लॉर्ड ट्वेल्थ हाउस में है तो खराबी रिजल्ट फिफ्थ हाउस से रिलेटेड मिलेंगे, क्योंकि आपने जैसे बताया कि नवमेश जो है, नाइन्थ हाउस लॉर्ड जो है वो पांचवें भाव में है, और ये भावात भावम नियम के अनुसार बहुत ही खूबसूरत संयोग है कि नवे से नवा, नवे भाव का मालिक अपने से नवे भाव यानी पंचम भाव में आकर के बैठा है। ये पंचम भाव को बहुत अच्छा सुधारता है, इवन संतान से लाभ या भाग्य उन्नति भी करवाता है। तो यहाँ पर ये कतई नहीं है कि fifth house lord twelfth house में जाएगा तो खराब फल मिलेंगे फिफ्थ हाउस से रिलेटेड, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। इसके बाद प्रतीक जी मुझसे सवाल करते हैं कि प्रणाम सर जी। प्रणाम प्रतीक जी। मिथुन लग्न में राहु का एट्थ भाव में होना और शनिदेव का सेवंथ भाव में होना, तो क्या राहु अपने मित्र के घर पर होने से अपने अच्छे रिजल्ट देंगे? कृपया मार्गदर्शन करें। अब बहुत अच्छी बात कही प्रतीक जी आपने। देखिए, सामान्यतः मैं ये कहता हूँ छठवें, आठवें, बारहवें, इवन थर्ड हाउस में भी कोई ग्रह हो, चाहे राहु केतु हो। कई लोग ये भी कहते हैं राहु केतु बहुत अच्छा फल देते हैं छठवें आठवें में। मैंने तो इतनी कुंडलियाँ देखी आज तक, कई ऑब्वियसली दिन भर कई कुंडलियाँ देखता हूँ, कई तरह की महादशाएं देखता हूँ, कई तरह के लोगों से मिलता हूँ। मैंने तो आज तक कहीं ऐसा एक्सपीरियंस नहीं किया कि राहु तीसरे, छठवें, आठवें या बारहवें भाव में बैठे हैं तो बहुत अच्छे अपनी महादशा में फल उन्होंने दे दिए। तो ये अपनी महादशा में अच्छे फल नहीं देंगे, चाहे ही वो मित्र राशि में बैठे हों तो भी। तो दोस्तों आज इतने सवालों को लिया, इनके जवाब मैंने आपको देने की कोशिश की। मुझे विश्वास है कि आपको ये बात समझ में आई होगी, आपको वीडियो पसंद आया होगा। यदि आपको वीडियो पसंद आता तो प्लीज़ इसे लाइक करें, इसे शेयर भी करें ताकि दूसरे भी इस वीडियो का फायदा उठा सकें। आने वाले एपिसोड्स में और सवाल जो रह गए उन्हें लिया जाएगा और दूसरे वीडियोज़ एस्ट्रोलॉजी से रिलेटेड आपको दिए जाएंगे। आपकी कुछ, आपके कुछ रिक्वेस्ट भी है कुछ चीज़ों पर कि इन, इन अलग अलग टॉपिक्स पर भी वीडियोज़ बनाए, जिन पर भी मैं जल्द ही वीडियोज़ आपको लेकर के दूंगा। सारे एस्ट्रोलॉजी से रिलेटेड राशिफल भी आपको मिलते ही रहते हैं समय समय पर, जो कि आपको मिलते रहेंगे, गोचर भी मिलते रहेंगे। दोस्तों आने वाले वीडियो में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए धन्यवाद।